आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is, a student is asked to dispense 24.70 ml of a solution with an uncertainty of less than 0.02 ml. Which item should be used for this task? चार चीज़ें गिवन है, 50 ml का बीकर है, ब्यूरेट है, अर्लेनमेयर फ्लास्क है और ग्रेजुएटेड सिलेंडर है। बीकर ब्यूरेट का हम सबको पता है और अर्लेनमेयर फ्लास्क आप लोगों ने यूज़ करा होगा। This is also known as conical flask या फिर टाइट्रेशन फ्लास्क बोलते हैं बच्चे इसको, जो कॉमन नेम होता है इट इज़ टाइट्रेशन फ्लास्क या फिर कॉनिकल फ्लास्क। फिर है graduated cylinder which is A K A measuring cylinder, तो इसी का दूसरा नाम क्या है, मेजरिंग सिलेंडर। दो फोटोज गिवन है, ये पहली फोटो है जो कि रिप्रेजेंट करती है एक ब्यूरेट को, ठीक है। इस क्वेश्चन में मार्किंग्स देखो आप एक बार, ये देखो ये मार्किंग यहाँ पर है, this is forty six marking, ये 47 की मार्किंग है और यहाँ पर एक मिडल में लाइन है और इसके बीच में चार लाइंस होती हैं। तो इसमें बच्चे 10 मार्किंग होती हैं 46 के ले से लेके 47 तक वी हैव 10 मार्किंग्स। तो जो एक एम एल है वो कितने को रिप्रेजेंट करती है, 10 मार्किंग को। अगर उल्टा लिखें कि भाई 10 मार्किंग में एक एम एल आता है तो एक मार्किंग कितना हमें बताएगी, 0.1 एम एल को। अब ये सबसे कम गड़बड़ होने के चांस यहाँ है हमारे पास ब्यूरेट में। बीकर में कभी भी मेजर नहीं करना चाहिए क्योंकि 50 एम एल का अगर बीकर उन्होंने 50 एम एल का मार्क दे रखा है तो वो जनरली या तो होगा 50 एम एल से वो ऊपर ही होता है, तो प्लस फिफ्टी एम एल होता है जनरली, बावन तिरपन एम एल के आसपास होगा। तो बीकर में कभी भी नहीं करना होता हमें कोई भी मेजरिंग जो होती है, हम मेजरिंग के लिए हमेशा क्या यूज़ करते हैं, या तो हम यूज़ करेंगे एक पिपेट, ठीक है, या हम यूज़ करते हैं ब्यूरेट, ये दो चीज़ यूज़ करते हैं। और सबसे जो लीस्ट कॉमन चीज़ हम यूज़ करते हैं वो क्या होता है, मेजरिंग सिलेंडर। Chemistry में बहुत कम हम यूज़ करते हैं मेजरिंग सिलेंडर को, क्योंकि बच्चे मेजरिंग सिलेंडर में भी दिक्कत होने के चांसेस इसलिए हैं। ये दूसरी फोटो जो थी ये देखो, this is our measuring cylinder. Zoom करके हम इसमें आसानी से देख सकते हैं कि मार्किंग इसमें कितनी है। ये देखो यहाँ पर ये 50 की मार्किंग है, ये 40 की मार्किंग है, 30 की मार्किंग है, यहाँ कहीं इसमें 45 की मार्किंग है। तो इसमें सीधा एक जो मार्क आता है ना, one mark equals one M L, जबकि ब्यूरेट के केस में हमने क्या देखा था, यहाँ पर one mark equals to point one M L. तो सबसे कम गड़बड़ होने के चांस किस केस में है, ब्यूरेट में, तो हम ब्यूरेट यूज़ करेंगे। Titration flask, conical flask again इस तरीके से होता है और ये रफली दो सौ एम एल का होगा या फिर दो सौ एम एल का होता है, तो पचास एम एल तो इसमें हम लगभग मेजर नहीं कर सकते। और अगर मार्क है भी तो अगेन इसमें जो एरर के चांसेस होते हैं वो कितना होते हैं, जनरली प्लस माइनस दो से तीन एम एल तक गड़बड़ चली जाती है इस केस में।
तो ग्रेजुएटेड सिलेंडर में एक एमएल की गड़बड़ होगी तो लीस्ट गड़बड़ किसमें होगी? ऑप्शन नंबर बी में। तो क्वेश्चन का आंसर क्या है? Option number B according to this question.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।